ନମସ୍କାର, ଆମର ଏହି ସ୍ବତନ୍ତ୍ର ଉପସ୍ଥାପନାକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁ ପ୍ରଦୀପ୍ତ। ଆପଣମାନେ ସମାଜ ସେବାର ଅନେକ ଉଦାହରଣ ଦେଖିଥିବେ। ସମଗ୍ର ଦେଶରେ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାରେ ମଧ୍ୟ ସମାଜ ସେବା ଅନେକ ଲୋକ କରୁଛନ୍ତି, ଅନେକ ସଂଗଠନ ମଧ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ସମାଜ ସେବା ଆଧାରରେ ଦେଶରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆଣିବାର କାର୍ଯ୍ୟ କେତେ ଜଣ କରୁଛନ୍ତି ତାହା ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ପ୍ରଶ୍ନ। ତେବେ ଆପଣ ଯଦି ଦେଖିଥିବେ ଅନେକ ଥର ବିଭିନ୍ନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ବିଭିନ୍ନ କ୍ଷେତ୍ରରେ Bharat Bikas Parishad ଅନେକ ସମାଜସେବାର କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଏ ଏବଂ କିପରି ଭାବେ ସଂସ୍କାର ଅଣାଯିବ ସମାଜରେ, କିପରି ଭାବେ ଦେଶରେ ଗୋଟିଏ ବୈପ୍ଳବିକ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆସିବ ସେଥିପାଇଁ ସେମାନେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାନ୍ତି। ତେବେ ଭାରତ ବିକାଶ ପରିଷଦର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସଙ୍ଗଠନ ସମ୍ପାଦକ ଆଜି ଆମ ସହିତ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ଶ୍ରୀ ସୁରେଶ ଜୈନଜୀ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଆସନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା ଏବଂ ଭାରତ ବିକାଶ ପରିଷଦର କାର୍ଯ୍ୟ କେତେ ଆଗେଇଛି ଏବଂ ଆଗକୁ କ'ଣ କ'ଣ ତାଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ୟ ରହିଛି ସେ ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। सर, आपको स्वागत करते हैं अर्गस में।
जी धन्यवाद धन्यवाद।
पहले तो सर पहले पहला तो आपसे सवाल रहेगा कि Bharat Bikas Parishad ये सोच ये कब ये उभरी हमारे देश में और कब से काम कर रहे हैं आप लोग?
ऐसा है उन्नीस में <clears throat> रादर उन्नीस में जब चाइना ने भारत पर आक्रमण किया, हजारों सैनिक वह घायल हुए, मृत्यु कम हुई, घायल ज़्यादा हुए और हैंडीकैप हो गए।
जी सर, जी,
अब जो <coughs> जिनकी मृत्यु हुई उनको सरकार ने काफ़ी कुछ मुआवजा दिया, मदद की, परंतु जो हैंडीकैप हुए वो नौकरी से भी चले गए और उनको किसी भी प्रकार की मदद नहीं मिली।
जी।
तो उस समय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पूज्य सरसंघ चालक बाला साहब देवरस जी और दिल्ली के संघ चालक लाला हंसराज जी, उन दोनों के साथ मिलकर के डॉक्टर सूरज प्रकाश जी के साथ ये चर्चा विमर्श हुआ कि हमको इन सब सैनिकों के लिए मदद करनी चाहिए, तो वो किसके माध्यम से कैसे कर सकते हैं।
जी,
तो फिर तब उन्होंने Bharat Bikas Parishad की स्थापना की। एक कारण ये, और बहुत बड़ा काम उस समय आर्टिफिशियल लिम्स का सैनिकों को देने के लिए किया।
जी जी, हम्म।
दूसरी बात ये थी कि उस समय ड्यूरिंग 1963 63 के उसमें उस समय लायंस और रोटरी ये विदेशी आधारित संगठन थे। आज बहुत बड़ा परिवर्तन दोनों संगठनों में आया है और आज हम सब मिलकर के भी काम करते हैं। लेकिन उस समय बड़े लोग जो भी देश के संपन्न और प्रभावी लोग थे, उनका एक फैशन था लायंस और रोटरी में जाना और देश का रोटरी क्लब में जाना, और देश का जितना भी बड़ा रिसोर्स था वो विदेशों में जाता था।
जी। लायंस क्लब और रोटरी क्लब में जाना। जी। हम्म।
तो उस समय लाला हंसराज जी ने ये सुझाव दिया कि भाई क्यों न हम इस प्रकार के प्रभावी लोगों को, क्योंकि शाखा में तो सामान्य मिडिल क्लास लोग आते थे, तो ऐसे बड़े उच्च श्रेणी के लोग जिनको elite people of the society, यानी प्रोस्पेरस, संपन्न, प्रभावी और इंटेलेक्चुअल, पढ़े लिखे लोग, ऐसे तीनों श्रेणी के लोग, इनको जोड़ करके हम समाज में परिवर्तन लाने का प्रयास करें।
जी।
तो उस समय ये विचार आया कि कोई ऐसा संगठन जो समाज के प्रबुद्ध, संपन्न और प्रभावी लोगों में काम कर सके, यह संगठन बना। और उस समय लाला हंसराज जी की प्रेरणा से, लाला हंसराज जी की देखरेख में डॉक्टर सूरज प्रकाश जी ने Bharat Bikas Parishad की स्थापना की।
ये तो सर बहुत बड़ी लंबी यात्रा है।
लंबी यात्रा है।
तो सर हम तो देख देख रहे हैं कि देश में बहुत सारे एनजीओज हैं, संगठन हैं, वो हर विभिन्न तरह के काम कर रहे हैं। तो Bharat Bikas Parishad उनसे अलग कौन सा ऐसा ऐसे कौन से काम कर रहे हैं? जैसे कि हम देख रहे देख रहे थे कि आप लोग रथ यात्रा में मतलब सेवा लोगों को देते हैं, अगर कोई बड़ा कार्यक्रम हो या कभी आप, बड़ी आपदा आ जाए तभी आप खड़े होते हैं लोगों के साथ। तो ऐसे मतलब दूसरे एनजीओ भी ऐसे का, काम करते हैं, इससे अलावा आप कौन सा काम करते हैं?
ऐसा है कि वैसे सहयोग हमारे पांच तत्व हैं।
जी।
हमारा संपर्क, सहयोग, सेवा, संस्कार और समर्पण। सहयोग हम करते हैं, सभी संगठनों से सहयोग लेना, सभी संगठनों को सहयोग देना, परंतु विशेष रूप से हमारे दो बिंदु जो बाकी इस देश में कोई ऐसा एनजीओ या संगठन नहीं करता है, सेवा बहुत करते हैं, हमारे से भी बहुत अधिक सेवा का काम बहुत सारे संगठन करते हैं, सामान्य संगठन भी बहुत काम करते हैं, परंतु सेवा और संस्कार, यानी सेवा में भी संस्कार कैसे, हम सेवा जो करते हैं, हम उसमें सेवा करने से हम सेवित व्यक्ति जिसकी सेवा करते हैं उसकी आदतें खराब नहीं होनी चाहिए, वो सेल्फ, वो हम पर डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, वो सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहिए, वो आत्मनिर्भर होकर के खड़ा हो और आगे सेवा करे।
हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। जैसे कि मतलब कोई रास्ते में भिखारी मिल जाए उसको रोटी दे देना, ऐसा काम सब हर लोग करते हैं।
रोटी देना ये तो हर लोग करते हैं, लेकिन एक भिखारी यानी आवश्यकमंद व्यक्ति की, एक भूखे व्यक्ति को खाना खिला करके वो सेवित है, उसकी सेवा की, वो सेवक बने।
जी। हम्म। जी।
उसको ये लगना चाहिए कि Bharat Bikas Parishad ने आज मुझे अपने पैरों पर खड़ा किया तो मैं समाज का सेवा करूंगा, अपने से छोटे लोगों की मैं सेवा करूंगा।
जी।
ये एक बहुत बड़ा अंतर है। ये विचार आज बहुत सारे संगठनों में नहीं है, बल्कि क्या होता है कि से फोटो करवाने के लिए लोग अपना एक बुद्धि विलास के लिए कि मैं सेवा कर रहा हूँ, सेवा करते हैं, बहुत बड़े बड़े लोग सोशल मीडिया फोटो डालने के लिए फोटो करते हैं, लेकिन उन लोगों को, सेवित लोगों को सेवक बनाने का काम कल को वो भी सेवा करें समाज, वो हमारे साथी बने, सक्षम हो सके, ये काम हम करते हैं।
हम्म हम्म। मतलब आजकल सोशल मीडिया पे फोटो डालने के लिए भी कुछ लोग करते हैं। हाँ हाँ वो भी सक्षम हो सके।
एक बात। दूसरी बात, संस्कार में हम सामान्य संस्कार ऐसे ही वो कर दिए ऐसा नहीं, हम सामूहिक गान प्रतियोगिता करते हैं, देशभक्ति के गीतों की प्रतियोगिता करते हैं।
जी। हम्म।
लगभग तीन लाख विद्यार्थी हर साल हमारे इस कार्यक्रमों में, प्रतियोगिताओं में आयोजन करते हैं, वो देशभक्ति के गीत गाते हैं।
आयोजन कर जी।
परंतु गीत गाना और उनको पुरस्कार देना कार्यक्रम नहीं है, उनके अंदर देशभक्ति का संस्कार देना।
जी। हाँ।
भारत को जानो हमारी प्रतियोगिता है, उसमें भी लगभग ढाई तीन लाख विद्यार्थी आते हैं समारोह।
हम्म।
लेकिन उसमें से आपको आश्चर्य होगा कि हम हर साल सैकड़ों विद्यार्थी जो दस बारह पंद्रह साल पहले भारत को जानो में पार्टिसिपेट किए थे, आज आईएएस बने हैं, आईएएस बनते हैं, आईपीएस बनते हैं।
पार्टिसिपेट हम्म हम्म।
हम उनके अंदर एक एक इच्छा भरते हैं, एक सेल्फ कॉन्फिडेंस भरते हैं कि तुम आगे चल करके कुछ भी कर सकते हो।
जी।
उनका जो इंटरनल पोटेंशियल है, इंटरनल टैलेंट है, उसको विकसित करके उसका व्यक्तित्व निर्माण करते हैं। ये जो संस्कार की पत्ती है। और दूसरा समाज में, हाँ आई can, ये, ये मैं भी कर सकता हूँ।
I can I can जो होता है एक मैं, मैं भी कर सकता हूँ।
और आज परिवार है, एक परिवार हमारे समाज की इकाई है, वो टूट रहा है।
जी। कैसे सर?
आज जैसे समाज में जो बुराइयां हैं, सोशल एविल्स, इसका कहाँ से प्रारंभ होता है? परिवार से होता है।
हाँ।
बच्चों को संस्कार नहीं मिलते हैं, बच्चे बाहर जाते हैं और बाहर जा कर के बाहर के वातावरण में कहीं ड्रग है, कहीं दस तरह की और बातें हैं, वो डाइवर्ट होता है, इधर उधर भटकता है, तो अपराध की दुनिया में भी जाता है।
हम्म। अपराध अपराध की दुनिया में भी चले जाते हैं।
ये क्यों? क्योंकि परिवार में संस्कार नहीं मिला। परिवार में संस्कार क्यों नहीं मिला? क्योंकि हमारे परिवार में माताएं बहनें वो आत्मसम्मान से ओतप्रोत नहीं होती, वो रिलैक्स नहीं रहती हैं, वो अपने आप के अपने उसको खोजने के लिए संघर्षरत रहती है घर में। उसको उस तरह का एक जो उसका टैलेंट है वो उजागर कर सके, वो परिवार का संचालन कर सके, ये मौका ही नहीं मिलता है उसको। इसलिए वो फिर किट्टी पार्टी है, इधर है उधर है, उसका टैलेंट वो करने के लिए, अपना टाइम निकालने के लिए, अपना मनोरंजन करने के लिए वो इधर उधर जाती है। उसको टाइम ही नहीं मिलता है कि वो बच्चों को संस्कार परिवार को कर सके, बच्चों को कर सके।
परिवार को कैसे संभाले या बच्चों को कैसे संभाले।
तो इसलिए Bharat Bikas Parishad परिवार इकाई को हमारा जो सदस्यता वो है, ये डॉक्टर सूरज प्रकाश जी की बहुत बड़ी दूरदर्शिता है, लाला हंसराज जी की और डॉक्टर सूरज प्रकाश जी की, कि हमको परिवार को सदस्य बनाना है।
जी।
यानी अगर पति सदस्य बनता है तो पत्नी भी स्वयं उसकी सदस्य बन जाती है और पूरा परिवार उसमें इन्वॉल्व हो जाता है। पत्नी सदस्य बनती है तो पति भी सदस्य बन जाता है और पूरा परिवार इन्वॉल्व हो जाता है। फिर उस परिवार में हम ये संस्कार देने का प्रयास करते हैं कि एक खुशी परिवार, खुशहाल परिवार, हैप्पी फैमिली कैसे बन सकता है,
खुशहाल परिवार। अगर एक परिवार खुशहाल होगा तो वो दूसरे परिवारों के साथ मिलेंगे, पूरा समाज सुधरेगा इससे।
तो समाज अच्छा बनेगा। जी जी जी, ये ये एक बहुत बड़ा काम हमारा।
ये तो बहुत बढ़िया काम है सर। जी।
जब बाकी संगठनों में मैंने आज तक, मैं पूरे देश में प्रवास करता हूँ, बहुत सारे संगठनों से मिलता हूँ, लाखों संगठन आज हमारे संपर्क में हैं, ऐसे एन जी ओज, हम उनसे मिलते हैं, उनकी मीटिंग्स करते हैं, लेकिन ये चीज़ सभी इस बात को मानते हैं कि Bharat Bikas Parishad की ये अच्छी देन है।
हम्म हम्म। जी। जी, हम, हमने सर अभी इसी लॉकडाउन दो साल में, दो ढाई साल में 2020 जब लॉकडाउन हुआ, कोरोना की महामारी फैली देश में, तो इस साल इसी बीच बहुत बेरोजगारी भी देश में देखने को मिला। बहुत लोग बेरोजगार हो गए, कोई कोई देश छोड़ के भी चले गए। तो अभी रोजगार के रोजगार भी एक बहुत बड़ा समस्या है, बेरोजगारी भी बहुत बड़ा समस्या है हमारे देश में, Odisha में भी है।
जी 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 जी।
तो इसके लिए Bharat Bikas Parishad कुछ कार्य कर रही है क्या?
देखिए, हमने आदरणीय प्रधानमंत्री जी का आह्वान आत्मनिर्भर भारत, ठीक है, और इस कोरोना के दौरान भी हमने कुछ ऐसी चीज़ें की, जैसे सिलाई केंद्र बड़ी संख्या में।
जी। हम्म।
अभी मैं एक उदाहरण बताता हूँ आपको, और वो अभी गोइंग ऑन, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है वाराणसी में। वाराणसी में हमारा जो पिछहत्तरवां वर्ष आज़ादी का है, इसको माध्यम बना करके पिछहत्तर गरीब, पुअरेस्ट अमंग द पुअर, ऐसी पिछहत्तर लड़कियों को चुना, महिलाओं को चुना और उनको सिलाई सिखाई एक महीने, और एक एक मशीन, पिछहत्तर मशीनें हमने एक दिन में उनको दी।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन मशीनें देना हमारा हेतु नहीं है, जैसे मैंने कहा कि हम हम इजी उसमें नहीं करते कि भी बस डोनेट कर दिया।
जी। ऐसे दे दिए तो वो हम्म।
अभी वो पिछहत्तर का ग्रुप बना रखा हमने, और वो पिछहत्तर काम करती हैं रोज़। मैंने ये उस समय ऐलान किया, सिखाया, सेना सिखाने के बाद फिर पिछहत्तर मशीनें दी और पिछहत्तर का ग्रुप बनाया।
उनको सिलाई का काम भी सिखाया आपने? हम्म।
पिछहत्तर के रोजाना के काम को वो कितना काम करती हैं रोजाना हम ग्रुप में डालते हैं, आज उसकी इनकम कितनी है, आज कितनी है।
हाँ।
ऐसा मैंने उनको ये कहा था, एक साल में जिसका मैक्सिमम वो होगा, अर्निंग होगी, अर्निंग होगी, उसको इक्यावन हज़ार रुपये हम कैश अवार्ड देंगे।
मैक्सिमम इनकम जो कर पाएँगे हाँ।
ये हमने जिस दिन दिया, दस अक्टूबर को दिया हमने, ये दस अक्टूबर को घोषणा की।
हम्म हम्म हम्म।
वो पिछहत्तर लड़कियां आज उसके चमत्कारित काम कर रही हैं। आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि वो काम ढूंढती हैं, काम ढूंढ के लेकर आती हैं और एक छोटे छोटे सिलाई केंद्र उन्होंने बना लिए हैं, उन्होंने अपने आप बना लिया है और वो काम करती हैं, खूब दिन रात काम करती हैं।
उन्होंने ही बना लिया जो एक छोटा छोटा।
और हमने ये सोच रखा है कि अगर वो अच्छा काम करेंगी तो उनके साथ एक एक मशीन और दे करके एक एक लड़की को और अटैच कर देंगे।
हम्म।
धीरे धीरे ये प्रोसेस बढ़ेगा। पूरे वाराणसी में इसकी चर्चा है कि Bharat Bikas Parishad के माध्यम से एक बिल्कुल डाउन अर्थ, बिल्कुल ऐसे गरीब लड़कियों को आज आत्मविश्वास, आत्मसम्मान और आत्मनिर्भरता, तीनों चीज़ें क्रिएट हो गई हैं।
निर्भर।
इस प्रकार से इस प्रयोग को हम दोहरा रहे हैं जगह जगह पर। अभी मैंने कल यहाँ में था, आया था, तो यहाँ के सब कार्यकर्ता आए थे, तो मैंने सबको आह्वान किया कि आप आत्मनिर्भर के लिए माताओं बहनों का जो टैलेंट है, इनहेरेंट टैलेंट है, उस टैलेंट को विकसित करो, ढूंढ कर निकाले।
हाँ जी। हम्म हम्म। उसको ढूंढ के निकालिए, उसको विकसित भी कीजिए।
कढ़ाई, बुनाई, छोटे छोटे हैंडीक्राफ्ट के काम, जरूरी नहीं कि सिलाई मशीन, लेकिन ऐसी मशीनें भी हम देंगे, फाइनेंस करेंगे, जितना भी कुछ भी करना पड़ेगा, लेकिन आप Odisha में इस चीज़ को चलाइए।
हम्म। हम्म। ये लक्ष्य है Odisha के लिए।
Odisha का हैंडीक्राफ्ट जो है ये वर्ल्ड वाइड बहुत ही वो है, हर ज़िले के हर अलग अलग है।
हर जिले में अलग अलग तरह का हैंडीक्राफ्ट मिलता है।
तो अभी उन्होंने कहा है कि हम अगली बार जब आप आएंगे दो तीन चार महीने में तो इस पूरे काम पर हम काम करेंगे। तो ऐसा हम जो ये बेरोज़गारी की बात है, ये महिलाओं के माध्यम से, पुरुषों के माध्यम से भी, बच्चों को हम स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से तरह तरह के छोटे छोटे काम, बड़े बड़े काम नहीं, छोटे छोटे काम सिखाते हैं।
जी।
कोई ये मोबाइल ठीक करना है, कोई वो ठीक करना है, टीवी ठीक करना है, कोई इलेक्ट्रिसिटी का काम करना है, कोई मोटर को ठीक करना है, कोई स्कूटर को ठीक करना है, ऐसे छोटे छोटे काम सिखा करके उनको अपने पैरों पर खड़ा आत्मनिर्भर बनाते हैं।
हम्म हम्म। आत्मनिर्भर बना। जी सर, हमारे पास तो समय कम है, तो आ, आपसे आखिरी सवाल रहेगा कि अभी तो बहुत सारे काम कर रहे हैं आप Bharat Bikas Parishad, अगले कुछ सालों के लिए आपका कुछ लक्ष्य है क्या?
हाँ जी।
मतलब हम ये, ये काम करेंगे, जैसे कि रक्तदान अभियान आप चला रहे हैं पूरे देश में,
एक जो हमारा अभी हमारा एक जो बहुत बड़ा आह्वान अभी हमने किया है, यह है अनीमिया मुक्त भारत बनाना,
रक्तहीनता मुक्त।
रक्तहीनता।
जी।
आप देखिए, मैंने बहुत सर्वे किया है, बहुत अध्ययन किया है, 67% महिलाएं हमारी आज अनीमिया युक्त हैं, 67%।
हम्म।
जिस देश में माताएं बहनें 60% रक्त की कमी है, वो डिप्रेशन में आती हैं, उनको 10 तरह की बीमारियां लग जाती हैं।
हम्म।
अगर इस स्थिति में वो बच्चे को जन्म देती हैं तो मेंटली रिटार्टेड बच्चे होते हैं, वीक होता है, अविकसित होता है, ठीक है ना।
हम्म। बच्चा भी अविकसित होता है मानसिक और शारीरिक रूप से। जी।
तो हमने ये संकल्प किया अगले 5 साल में हम अनीमिया मुक्त भारत बनाएंगे, और इसके लिए हम हर प्रांत को एक एम्बुलेंस दे रहे हैं। अभी मैंने पूर्ण जी से बात की है कि भी अगले 15-20 दिन में हम आपको एम्बुलेंस दे देंगे, और पूरे उसमें आप गांव-गांव में जा कर के माताओं बहनों को मेडिकल कैंप लगाओ, उसमें एक टेक्नीश-, टेक्नीशियन रखो, एक ड्राइवर रखो, दवाइयों का वो रखो, और जो भी जहाँ वो होता है पूरे उसमें एक डॉक्टर गायनेकोलॉजिस्ट रखो।
एम्बुलेंस हम्म।
इसमें जितना पैसा लगेगा वो पैसा हम देंगे। आप इस सारे प्रक्रिया को चलाइए।
सर, Odisha में देखा जाता है कि जो मतलब जहाँ पे आदिवासी ज़्यादा हैं, आदिवासी बहुल एरिया जो है, मलकानगिरी बोल सकते हैं, कोरापुट, रायगढ़, मयूरभंज, केंदुझर, उस एरिया में ज़्यादातर अनीमिया या रक्तहीनता की समस्याएं देखा देती हैं।
मा-, माल ये भोजन माल न्यूट्रिशन के कारण से, ये भी कारण।
मेलन्यूट्रिशन भी है। हम्म।
दूसरा, महिलाएं कुछ खाती नहीं हैं, भोजन नहीं लेती हैं, ये भी कारण है। दोनों कारणों से हम इस सारी बीमारी को, जैसे गुड़ हम देते हैं, कढ़ाई, लोहे की कढ़ाई देते हैं, चना देते हैं, जिसके कारण से आयरन बढ़ता है, तो ये उसमें एम्बुलेंस में रखते हैं हम छोटे-छोटे पैकेट बना करके, और ऐसे सब घरों में जा करके देते हैं।
हम्म। प्रोटीन या आयरन मिल सकता है।
और हम हजारों कढ़ाइयाँ हर साल ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि ताकि उसमें भोजन बनाए, चना देते हैं लोगों को, गुड़ देते हैं।
डिस्ट्रीब्यूट कर। हम्म हम्म। जी सर।
इस तरह से हम जो जो भी एक स्वयंसेवी संगठन के लिए जो संभव है उससे अधिक, लेकिन हमने ये संकल्पित हम कि पाँच साल में हम अनीमिया मुक्त भारत बनाएंगे, भारत को बनाएंगे।
भारत बनाने। जी सर,
तो ऐसा ये बहुत बड़ा अभियान हमने इस समय ले रखा है। और इस बार राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की जो बैठक थी, समन्वय बैठक, उसमें भी मैंने खुले रूप से कहा है कि Bharat Bikas Parishad भारत को अनीमिया मुक्त, जैसे डॉक्टर हर्षवर्धन ने पोलियो मुक्त किया भारत को, ऐसे Bharat Bikas Parishad अनीमिया मुक्त भारत बनाएगा।
प्रस्ताव रखा। हम्म हम्म हम्म। समय तो सर हमारे पास और नहीं है, तो हमें ये आलोचना अभी यहीं पर रखना पड़ेगा।
ऐसा करें जी। बस मैं एक सेकंड और मैं लास्ट में कहूँगा कि Bharat Bikas Parishad एक सांस्कृतिक संगठन है, समाज सेवी संगठन है, नॉन पॉलिटिकल है।
जी बोल दीजिए।
हम भारतवर्ष को एक अच्छा सांस्कृतिक राष्ट्र बनाना चाहते हैं, सक्षम राष्ट्र बनाना चाहते हैं, समर्थ राष्ट्र बनाना चाहते हैं और एक सांस्कृतिक भारत बनाना चाहते हैं। इसमें सभी ऐसे बंधुओं का जो संपन्न है, प्रभावी हैं, कुछ सोच विचार करते हैं, चिंतन करते हैं, जहाँ भी Bharat Bikas Parishad की इकाई है, पूरे देश में हर स्टेट में हमारी इकाई है, इसके आप सदस्य बन करके कंधे से कंधा मिला करके हमारे साथ आइए।
जी सर,
हम देश की हर समस्या का समाधान करेंगे, चाहे वो अमीर लोगों की है चाहे गरीब लोगों की है। हर तरह के अभाव को दूर करते हुए हम भारत को आत्मनिर्भर बनाएंगे, संपन्न बनाएंगे।
जी बहुत बहुत ଧନ୍ୟବାଦ।
धन्यवाद।
ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ, ଆମ ସହିତ ସୁରେଶ ଜୈନ ଥିଲେ ଏବଂ Bharat Bikas Parishadର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସଙ୍ଗଠନ ସମ୍ପାଦକ ଏବଂ ସେ ଯେଉଁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିଛନ୍ତି ଯେ ଆଗକୁ ସମଗ୍ର ଭାରତବର୍ଷକୁ ପାଞ୍ଚ ବର୍ଷ ଭିତରେ ଆନେମିଆ ମୁକ୍ତ ଭାରତରେ ପରିଣତ କରିବେ, ଏହା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସଫଳ ହେଉ ବୋଲି ଆମେ ଆଶା କରିବା। ପୁଣି ଥରେ ଆମେ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବା Suresh Jain जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद।
ନମସ୍କାର, କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଏଇଠି ରଖୁଛୁ।